हलो स्टुडेंट्स, वेलकम टो तिवारी अकेडमी, तो अब हम प्रशन वली 2.3 आरम करते हैं, चलिए सबसे पहले उसका हम प्रतम प्रशन पढ़ते हैं, इस प्रशन में आपको बोला गया है कि विभाजन एल्गोरित्म का परियोग करके निमनलिखित प्रशनों में PX को GX से भाग देने पर भागफल तथा सेस्फल ग्याद कीजिए, तो अभी आप देखिए, पहले प्रशन में आपको तीन भाग दे हुए हैं, और हर भाग में आपको दो भावपद दी हैं, एक PX भावपद है और एक GX भावपद है, और आपको बोला गया है कि GX वाले भाव भावपद में भाग देना है, और जो भी भागफल तथा सेस्फल आपके पास बचेगा, उसको आपको बता देना है, तो देखिए, जिससे भाग देना है, उसको अर्थाद GX को आप यहाँ पर लखेंगे, और जिसमें भाग देना है, अर्थाद भाज़ जो होगा, पी एक्स आप यहाँ पर लिख देंगे तो x cube minus 3x square plus 5x minus 3 अब यह जान दीजे कि हमेशा gx और px जो भी आपके पास भववपद दी हैं उनको घातों के घटते हुए करम में लिखें जैसे देखी x square हमने पहले लिखा है और minus 2 हमने बाद में लिखा है क्योंकि x square की घात 2 है फिर minus 2 वाले पद में x की घात 0 आईगी इसी तरीके से देखी यहाँ पर घात 3 है यहाँ घात 2 है फिर घात 1 है और यहाँ पर घात 0 है तो आप इसी करम में इनको लिखेंगे अब आपको ये देखना है कि x square minus 2 आपके पास यहाँ पर दिया हुआ है और यहाँ आपको भाज्य दिया हुआ है तो आपको यहाँ पर एक संख्या लिखनी है कि जिसका गुणा करने पर आपके पास ये x cube बन जाए आपको पहला पर बराबर बनाना होता है तो आप देखेंगे कि अगर आप x का गुणा कर देंगे तो अगर आपने x का गुणा किया x square में तो आपके पास आजाएगा x की घात 3 अब देखो x का गुणा minus 2 में करोगे तो आपके पास minus 2x आजाएगा ज्यान रखें minus 2x को हमने 5x की नीचे रखा है क्योंकि ये दोनों एक जैसे पद है क्योंकि x वाले पद एक जैसे होंगे तो इनको हमने x साथ रखा है तो अभी देखेंगे अगर मैं इसमें से इसको घटा हूँगा अर्थाद चन्न चेंज हो जाएगा तो अभी देखो ये plus का चन्न है अभी तो चन्न परवर्तित हो जाएगा क्योंकि घटाने पर चन्न परवर्तित ही हो जाता है तो देखें minus हो जाएगा और इसी तरीके से minus वाला plus हो जाएगा तो देखे यह आपके पास cancel हो जाएगा और 5x और 2x को यदि आप जोड़ोगे तो 7x आ जाएगा यहाँ देखे माइनस 3 के नीचे कुछ भी नहीं है तो यह तो माइनस 3x square ही रहेगा और यहाँ से देखे यह माइनस 3 आपके पास आ गया अब फिर आपको देखना है कि यह x square है और यहाँ माइनस 3x square है अर्थाद आप माइनस 3 से गुणा करोगे तो देखो आपके पास बनेगा माइनस 3 से गुणा करने पर माइनस का 3x square और माइनस 3 का यदि आप माइनस 2 से गुणा करोगे तो आपके पास प्लस का 6 बन जाएगा तो देखो 6 तो अचरपद है तो माइनस 3 के नीचे आप लिख दो प्लस का 6 क्योंकि एक जैसे पदों को एक साथ रखा जाएगा अर्थाथ एक के नीचे एक रखा जाएगा तो अगर आप अब घटाओगे तो देखो ये माइनस है और ये माइनस है तो एक घटने पर चिन परवर्तित हो जाता है तो अचरप पलस बन जाएगा और माइनस 3 में से 6 घटाओगे अर्थाथ चिन परवर्तित हो जाएगा तो देखो ये तो कैंसल हो गया आपके पास 7x के नीचे कुछ भी नहीं आथा 7x बचा और माइनस 3 और माइनस 6 मिलकर माइनस 9 हो जाएगा अब बात आती है कि क्या हम दुबारा भाग दे सकते हैं तो अब आप देखो कि x स्क्वाइर माइनस 2 था आपके पास gx अर्थात इस बहुपत की घात आपके पास 2 है और जो आपके पास यहाँ पर बचा है 7x माइनस 9 इसमें बहुपत की घात आपके पास 1 है तो जब भी घात आपके पास बराबर होती है या ज़ादा होती है तब ही आप भाग दे सकते हैं इसका तात पर ये हुआ कि अभी आप x²-2 से 7x-9 में भाग नहीं दे सकते क्योंकि यहाँ पर देखिए घात 2 है और यहाँ पर घात 1 है तो यही जो आगे ये लिखा होता है ये आपके पास भागफल बन जाता है और 7x-9 ये आपके पास सेफ़फल हो जाएगा तो इस तरीके से आप किसी एक भाउपद से दूसरे भाउपद में भाग देते हैं चलिए अब हम दूसरे भाग पर बढ़ लेते हैं इस वाले भाग में आपको px जो भाउपद दिया है वो है x की घात 4-3x² प्लस 4x प्लस 5 और gx भाउपद आपको दिया हुआ है x² प्लस 1-x तो देखे सबसे पहले तो आप gx भाउपद लिखेंगे क्योंकि आप इस से भाग देंगे ध्यान रखे हमने आपको बताया है था कि भाउपद लिखते समय आप घातों के घटते हुए करम में लिखेंगे तो सबसे पहले x की खात दो अब x की खात एक वाला पद अगर कोई है तो वो लिखेंगे तो देखेंगे यह दिखाई दे रहा है यहां पर घात 4 है अर्थाद आप भाग तो दे सकते हैं तो आपको x square में किसका गुणा करें कि x की खात 4 बना ऐसा आपको सोचना है तो आपको पता लगेगा x square का यह दिखाई आप गुणा करोगे तो आपके पास plus का x square आ जाएगा तो basically आपके पास यह 3 पता आई है लेकिन इसको हमने इसलिए अलग से लिखाए क्योंकि x की खात 3 वाला पत इसमें कुछ था ही नहीं तो आपको समान पतों को एक जैसा एक साथ रखना पड़ता है तो अगर आप घटाओगे तो देखो य यह भी माईनस हो जाएगा और यह माईनस है तो प्लस हो जाएगा फलापत परवर्तित हो जाता है तो देखे कि यह आपके पास चार एकस अगर चार x square हो जाएगा अब x की घात 3 आप इसको सबसे आगए रख दोगे क्योंकि आपको तो सबसे बड़ी घात वाला पत सबसे पहले रखना होता था फिर आप देखो आपके पास बचा 4x और यहां से आप देखो प्लस 5 आपके पास बच गया है फिर आपको यह सोचना है कि x square minus x प्लस 1 जो यह gx जो लिखा हुआ है क्या हम इससे इसमें भाग दे सकते हैं हाँ तो बिल्कुल दे सकते हैं क्योंकि देखिए अगर यहां पर घात 2 है भववपत की और यहां पर घात 3 है अर्थात आप x का गुणा करोगे तो आपके पास आजाएगा x की हाथ 3 minus x square plus x क्योंकि आपने x का गुणा इस gx वाले भववपत में कर दिया तो अगर आप घटाएंगे अर्था sign change कर देंगे तो देखिए minus यह plus हो जाएगा और यह plus का दुबारा minus हो गया तो देखिए यह cancel हो जाएगा आपके पास और देखिए आपके पास रजाएगा minus का 3x square क्योंकि minus का 4x square और plus का x square minus का 3x square हो गया इसी तरीके साब देखो यहाँ 4x है और यहाँ minus का x है तो यह plus का 3x हो गया और plus का 5 आपके पास आगया अब फिर आप सोचिए कि क्या आप भाग दे सकते हैं तो हाँ बिल्कुल दे सकते हैं क्योंकि यहाँ देखी घात 2 है यहाँ पर भी घात 2 है आप कब तक भाग दे सकते हैं जब तक कि घात छोटी ना हो जाएं जैसे ही घात बड़ी या बराबर होगी आप भाग तुरंत देदेंगे इस तरीके से देखो अगर आप माइनस 3 का गुणा करोगे तो आपके पास आ जाएगा माइनस का 3x स्क्वार अब माइनस 3 का गुणा आप माइनस x से करोगे तो प्लस का 3x आ गया और माइनस 3 का गुणा आप प्लस 1 से करोगे तो आपके पास म दुबारा घटा होगे, तो आपके पास देखिए, माइनस था भी है तो ये घट के चिन परवतित हो जाता है तो प्लस हो जाएगा, इसी तरीके से प्लस का ये माइनस हो जाएगा, और ये माइनस का प्लस हो जाएगा तो देखे ये तो आपके पास cancel हो जाएगा क्योंकि minus का 3x square plus का 3x square इसी तरीके से ये भी cancel हो जाएगा क्योंकि plus का 3x और minus का 3x और यहाँ पर plus का 5 और plus का 3 बचा जो के 8 के बराबर आ जाएगा अब बात आती है कि क्या आप दोबारा भाग दे सकते हैं तो अब आप बिल्कुल भी भाग नहीं दे सकते हैं क्योंकि यहाँ पर देखे गात 2 है और यहाँ पर आप देखे गात 0 है अरथा जब भी छुटी घात आ जाएगी तब आप भाग नहीं दे सकते हैं तो इसका मतलब आपके पास जो cessful होगा वो तो हो जाएगा x square प्लस x माइनस 3 सौरी यह तो आपके पास भागफल हो जाएगा तो यहाँ यह भागफल आपके पास हो गया और जो आपके पास cessful होगा वो 8 के बराबर आ जाएगा तो इस तरीके से इन दोना भागों को हमने हल कर दिया अब देखिए तीसरे भाग में आपको जो px है वो भापद दिया हुआ x की खाद 4 माइनस 5x प्लस 6 और gx वाला भापद दिया है 2 माइनस x square और आपको gx से भाग देना है तो सबसे पहले तो ध्यान लखें जो gx वाला भापद है और जो px वाला भापद है उनको हमेशा घातों के घटते हुए करम में लिखा जाता है अर्थाद आप माइनस x square को पहले लिखेंगे फिर प्लस 2 लिखेंगे और यहाँ पर आप px वाला भापद लिखेंगे अर्थाद जो भाज्य है x e 4 माइनस 5x प्लस 6 तो फिर आप देखिए आपको यहाँ माइनस x square है x e 4 है तो आप माइनस x square का गोणा करेंगे तभी तो x e 4 बनेगा तो आपने x e 4 कर दिया अब आप माइनस x square का प्लस 2 में गोणा करोगे तो आपके पास माइनस का 2x square आया लेकिन आप देख रहे हैं कि इन पदों में यह जो आपके पास पद लिखे हुए हैं इन में आपके पास x square वाला तो कोई पद है ही नहीं इसलिए आप जो माइनस का 2x square आया इसको अलग से यहाँ पर लिख लिजेगा तो अभी देखिए हम घटाते हैं तो घटाने पर आप जानते हैं चिन परवर्तित हो जाएगा तो देखिए यह प्लस है तो यह माइनस हो जाएगा और यह कट जाएगा और इसी तरीके से देखिए यह माइनस है तो प्लस हो जाएगा तो आप सबसे पहले तो 2x square लिख देंगे तो बिल्कुल जा सकता है क्योंकि देखिए यहाँ पर घात 2 है और यहाँ पर आप देखिए घात 2 है यहाँ पर भी अर्थात हम भाग दे सकते हैं अभी भी तो देखिए आप माइनस 2 से भाग दे देंगे तभी तो आपके पास प्लस का 2x square बनेगा और माइनस 2 से आप प्लस 2 में भाग देंगे तो आपके पास माइनस का 4 हो जाएगा तो आप देखिए मैंने अचर के नीचे अचर पदर रखा हुआ है तो अभी जब हम घटाएंगे तो चिन परवर्तित हो जाएंगे तो यह माइनस और यह प्लस हो जाएगा तो इस तरीके से अब यह आपके पास आ गया अब आप सोचिए कि क्या आप भाग दोबारा दे सकते हैं तो अभी आप भाग नहीं दे सकते हैं क्योंकि देखिए यह जो भहुपद है इसमें घात आपके पास दो है यहाँ पर आपके पास घात एक है तो यहाँ पर अभी आप भाग नहीं दे सकते इसका ताच पर यह हुआ यह जो है अब आपके पास सेसफल बन चुका है तो यहाँ से आपके पास सेसफल तो आ जाएगा माइनस का 5x प्लस 10 और जो भागफल है वो आपके पास यह हो जाएगा जो कि आ रहा है माइनस का x स्क्वायर माइनस 2 के बराबर तो इस तरीके से आपका पहला भाग हल होता है चलिए अब हम दूसरे भाग पर वढ़ते हैं दूसरे प्रशन पर तो इस प्रशन में आपको बोला गया है कि पहले भावपद से दूसरे भावपद को भाग करके जाच कीजिए कि क्या परथम भावपद दूतिय भावपद का एक गुड़न खंड है तो अभी देखिए आपको बोला गया है जो पहला भावपद आपके पास 3 भाग हैं और हर किसी भावपद में तीन भावपद दो दो भावपद दिये हुए है और आपको बोला गया है कि प्रथम भावपद दूतिय भावपद का एक गुड़न खंड है और इसकी आपको जाच करनी है तो देखे सबसे बहतर बात ये रहती है कि अगर हम इसका concept समझे तो समझे कि अगर जैसे आपके पास संख्या 3 है और संख्या 12 है और आपसे बोला जाए कि क्या 3 12 का गुड़न खंड है तो आप 3 से बारे में भाग देंगे यदि सेसफल मैं यह आपर लिख देता हूँ यदि सेसफल 0 आएगा तो गुड़न खंड होता है और सेसफल 0 नहीं आया तो गुड़न खंड नहीं होगा तो आपको इन बातों का ध्यान लखना है जैसे आप देखो 3 का अगर आप बारे में भाग दोके तो यह 4 और आपको यह 0 मिल गया तो आपने देखा कि सेसफल तो आपके पास 0 आ गया तो इसका मतलब 3 बारे का यह गुड़न खंड होता है तो जैसा कॉंसेप्ट हमने इन नंबर्स में लगाया है ऐसा ही यहाँ पर भावपद में लगाएंगे तो इसी तरीके से देखी पहले वाले भावपद में जो कि आपके पास लिखा हुआ है दो गुड़न टीकी खाथ 4 प्लस 3 गुड़न टीकी खाथ 3 माइनस दो गुड़न टीकी खाथ 2 माइनस 9 टी माइनस 12 के बरावर तो अभी आप यह देखो कि आप टी स्क्वाइर से इसमें भाग देंगे तो इसका मतलब दो टी स्क्वाइर आपको गुड़न करना पड़ेगा तभी तो आपके पास दो गुड़न टीकी खाथ 4 आ जाएगा अब देखो 2 टी स्क्वाइर का माइनस 3 में गुड़न करोगे तो माइनस का 6 टी स्क्वाइर आएगा तो देखे आप इसके नीचे लिखेंगे क्योंकि टी स्क्वाइर वाले पदों को एक साथ लिखा जाएगा तो अभी हम घटाएंगे तो देखे ये माइनस हो जाएगा और ये माइनस चेन था तो ये प्लस हो जाएगा तो अब देखे ये तो आपके पास कैंसल हो गया क्योंकि प्लस का 2 टी की खाथ 4 और माइनस का 2 गुणा टी की खाथ 4 आप देखे इसके नीचे तो आप कुछ पाई ही नहीं रहे हैं तो इसको तो आप ऐसी लिख देंगे तीन गुणा टी की खाथ तीन यह आपके पास हो जाएगा प्लस चार गुणा टी की खाथ दो माइनस नौ टी माइनस बारे के बरावर तो अभी आप यह देखो कि टी स्क्वाइर से अब आपको इसमें भाग देना है तो भाग तो चला जाएगा क्योंकि यहाँ घाथ दो है और यहाँ पर घाथ देखे तीन है अर्था ज्यादा है तो आप तीन टी का गुणा कर देंगे तो आपके पास आजाएगा तीन गुणा टी की घाथ तीन अब देखो तीन टी का आप माइनस तीन में गुणा करोगे तो माइनस का नोट टी आजाएगा तो आप T वाले पदों के नीचे ही T वाले पद लिखेंगे इस बात का आपको विसेज ध्यान अखना है तो अगर आप अब घटाएंगे तो देखें चिन परवर्तित हो जाएंगे और यहाँ पर प्लस का हो जाएगा तो भाग देने के लिए अब आप प्लस चार का गुणा यहाँ से कर देंगे तो देखें आपके पास आजाएगा चार T स्कॉयर माइनस बार है तो देखें अब आप घटाते हैं तो घटाने पर आप जानते हैं यहाँ प्लस का चार T स्कॉयर है अभी गटाने पर ये चिन परवर्तित हो जाएगा और देखिए माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा तो देखिए ये कैंसल और ये भी कैंसल हो गया तो आपके पास बेसिकली सेस्फ़ल कुछ भी नहीं बचा तो आप बोल सकते हैं चूँकि सेस्फ़ल अर्थाथ आपने देखा कि सेस्फ़ल यहाँ पर जीरो आ रहा है इसलिए जो टी स्कॉयर माइनस तीन एक गुड़नखंड होगा अब गुड़नखंड किसका होगा तो ये स्वभावक सी बात है जो यहाँ पर आपके पास भुपद लिखा हुआ है भाज्ये वाला उसका एक गुड़नकंड टी स्कॉयर माइनस तीन हो जाएगा अब देखीए दूसरे भाग में आपको पहला भुपद दिया है x2 प्लस 3x प्लस एक और दूसरा भुपद आपके पास दिया है 3 गूणा x किका 4 प्लस 5x3 माइनस 7x2 प्लस 2x प्लस 2 तो अभी आप x2 प्लस 3x प्लस 1 से इस भुपद में भाग देंगे तो 3x की खाद 4 प्लस 5x की खाद 3 माइनस 7x की खाद 2 प्लस 2x प्लस 2 तो देखे सबसे पहले भाग देने के लिए आप ये सोचेंगे कि क्या आप इस पर इसमें भाग दे सकते हैं हाँ तो बिलकुल दे सकते हैं क्योंकि देखे गात यहाँ पर बड़ी है और यहाँ पर गात छोटी है तो यहाँ पर आप 3x स्क्वाइर का गुणा करेंगे इससे तो आपके पास आजाएगा 3 गुणा x की खाद 4 प्लस अब देखे 3x स्क्वाइर का आप 3x से गुणा करोगे तो 9x क्यूब आएगा तो आप x क्यूब के नीचे लिखेंगे इसको 3x स्क्वाइर का आप एक से गुणा करोगे तो आपके पास प्लस का 3x स्क्वाइर आ जाएगा तो x स्क्वाइर वाले पदों को आप एक लाइन में लिखेंगे तो अगर आप अप घटाएंगे तो देखिए यहाँ पर अभी कुछ भी नहीं है चिन अर्थाथ प्लस का चिन है तो देखिए यह माइनस हो जाएगा तो यह आपके पास कैंसल हो गया यह माइनस हो जाएगा और यह भी माइनस हो जाएगा तो यह आपके पास बचेगा माइनस का 4x क्यूब ये बचा माइनस का 10x square प्लस 2x प्लस 2 तो basically आप इतना तो समझ गए कि आपको पहला वाला जो पद होता है वो बिल्कुल बराबर लाना होता है तो अभी आप देखो आप माइनस 4x का गुणा करोगे तभी तो आपके पास माइनस का 4x की खाथ 3 आ जाएगा माइनस का 12x आ जाएगा माइनस का 4x आपके पास यहां से आ जाएगा यहां पर square आएगा तो अभी देखिए आप घटाएंगे तो obvious सी बात है यह वाला पत्तो 0 होई जाएगा क्योंकि cancel हो जाता है यह प्लस हो जाएगा और यह प्लस हो जाएगा क्योंकि चिन परवर्दित होता है तो अभी आप देखो आपके पास बचेगा प्लस का 2x स्क्वाइर क्योंकि देखिए प्लस का 12x स्क्वाइर है और माइनस का 10x स्क्वाइर है तो प्लस का 2x square आ गया, यहाँ पर प्लस का 2x और प्लस का 4x मिलकर प्लस का 6x बन जाएगा, प्लस 2 बन गया, फिर आपने देखा कि आप प्लस 2 का यदि गुणा करोगे तो आपके पास प्लस 2x square बन जाएगा, आपका यही उद्देश से रहता है कि यह पहला पद आपके पा प्लस का माइनस, यह भी माइनस और यह भी माइनस, तो देखी यह कैंसल हो गया, तो कि चिन अलग है, बाकी निमेरिकल वैल्यू सेम है, यह भी कैंसल हो जाएगा, और यह भी आपके पास कैंसल हो गया, तो आपको यहाँ से समझ में आया है कि जो आपके पास faithful है, वो 0 है, तो आपने देखा, चूंकि faithful बराबर 0 आया है, इसलिए आप बोल सकते हैं कि x square प्लस 3x प्लस 1 एक गुड़नखंड है, तो इस तरीके से आपने दूसरे भाले भाग में जाच करी, तो आपको पता लगा कि पहला जो भौपद है, वो एक गुड़नखंड होगा, दूसरे भ भाग पर बढ़ते हैं, भाग 3 पर, तो देखिए, भाग 3 में आपको दो भौपद दिये हुए हैं दोबारा, और यहाँ पर आपके पास भौपद है, x की खात 3 माइनस 3x प्लस 1, और दूसरा भौपद है, x की खात 5 माइनस 4x क्यूब, प्लस x स्क्वाइर, प्लस 3x प्लस 1 तो अभी आप देखिए, x की खात 3 माइनस 3x प्लस 1 से आप दिये गई, भौपद में भाग देंगे, तो आपने यहाँ पर भाज में जो भौपद आएगा वो लिखा, x की खात 5 माइनस 4x की खात 3, प्लस x की खात 2, प्लस 3x प्लस 1, तो फिर आप देखिए, कि अगर आप x x की खात 3 का इसमें भाग देंगे, तो आपको x स्क्वाइर से गोणा करना पड़ेगा, तभी तो आप यह वाला पत बिल्कुल बरावर बना पाएंगे, तो आपके पास आजाएगा x की खात 5, आप देखिए, x स्क्वाइर का गोणा आप माइनस 3x से करोगे, तो आपके प तो आप देख रहे हैं, यहाँ पर x ही खात 5 और माइनस x ही खात 5 कैंसल हो जाएगा, यह माइनस का 4x ही खात 3 है और यहाँ प्लस का 3x ही खात 3 है, अर्थात माइनस का x ही खात 3 बचा, और देखिए, प्लस का x स्क्वाइर और माइनस का x स्क्वाइर आपके पास यहाँ से क अर्थात आप भाग दे सकते हैं तो देखिए आपको minus 1 का गोणा करना पड़ेगा तभी तो आपके पास minus x की खाथ 3 मनेगा अगर आप minus 1 का गोणा minus 3x में करोगे तो आपके पास plus 3x आएगा अर्थात आप x की नीचे ही लिखेंगे x वाले पद तो plus का 3x आपने लिख दिया और minus 1 का गोणा यदि आप x में करोगे तो आपके पास minus का 1 आ जाएगा तो देखिए अगर आप अभी इनको घटाएंगे तो देखिए minus है तो यह plus हो जाएगा plus है तो minus और minus है तो plus हो जाएगा तो आप यहाँ से देख रहे हो minus का x q और plus का x q यह तो आपके पास cat जाएगा इसी तरीके से देखिए plus का 3x है और यह minus का 3x हो चुका है तो यह भी आपके पास cancel हो जाएगा और लेकिन यहाँ पर plus 1 है और यहाँ पर भी plus 1 है यहाँ पर 2 आपके पास हो जाएगा यहां पर आपको ध्यान लखना है, कुछ आतर यहां पर 0 कर देंगे जल्दबाजी में, लेकिन आपको जल्दबाजी नहीं करने हैं क्योंकि देखिए, प्लस का 1 है और यह प्लस का 1 हो चुका है चिनपरवतित करने के बाद, तो प्लस का 2 आजाएगा तो यहां से आपने देखा कि चूंके सेस्फल आपका जो दू आया है वो 0 के बराबर तो नहीं है अब चूंके सेस्फल 0 के बराबर नहीं है इसलिए आप बोल सकते हैं x इखा 3 माइनस 3x प्लस 1 एक गुड़न खंड नहीं होगा तो इस तरीके से आपने इस प्रशन को भी हल कर दिया है तो अब हम प्रशन सें क्या 3 हल करते हैं इस प्रशन में आपको बोला गया है कि 3x की खा 4 प्लस 6x की खा 3 माइनस 2x स्क्वाइर माइनस 10x माइनस 5 के अन्य सभी सुन्यक ग्याद कीजिए यदि इसके दो सुन्यक अंडरूट 5 बटे 3 और माइनस का अंडरूट 5 बटे 3 है तो देखिए सबसे पहले तो हम यह समय लिए कॉंसेप्ट एक कि यदि किसी भवपद के सुन्यक x बराबर अलफा है तो x माइनस अलफा एक गुडनखंड होगा तो आपने जब इस कॉंसेप्ट को समझा तो आप यहां से बोल सकते हो कि चुंकि सुन्यक रूट 5 बटे 3 है और माइनस रूट 5 बटे 3 है और देखिए x मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि जन्रली हमारे पास जो भववपद रहता है वो x में रहता है अगर आपके पास y है तो आप y बराबर alpha भी बोल सकते है तो यहां से आपने देखा कि चुंकि यहां पर देखो भववपद आपके पास x में है अर्था जो चर है वो आपके पास x है तो सुन्यक आपके पास यह आ गए तो यहां से आप बोल सकते हो के x minus under root 5 बटे 3 तथा x minus minus under root 5 अच्छा यह under root खचन आपके पास अंसर अर दोनों में हैं, तो यहाँ पर आप यह हम दोनों में लगाएंगे तो देखिए आपके पास यह आ जाएगा under root 5 बटे 3 और यहाँ पर आ जाएगा minus under root 5 बटे 3, तो यह दोनों गोडन खंड हो जाएगे दिये गए भवपत के तो अगर आप देखें तो यहाँ से अगर इनका गोडना करोगे तब वो भी तो आपके पास यह गोडन खंड हो जाएगा, तो x minus under root 5 बटे 3 और देखिए, अगर आप इसको थोड़ा सरल करोगे तो यह minus और यह minus मिलकर प्लस हो जाएगा, तो x plus under root 5 बटे 3 भी एक गोडन खंड हो जाएगा, तो देखिए, यहाँ पर मैंने तथा लगाया, अलग-अलग बचा और यहाँ पर मैंने कुछ भी नहीं लगाया, अर्थात मैं बोल रहाँ देखिए, कच्छा नौ में एक सरवसन का बड़ी थी कि a minus b का गोड़ा, यदे आप a plus b से करोगे, तो आपके पास a square minus b square आता है तो यहाँ से आपको समझ में आएगा, कि अगर आप इनका गोड़ा करोगे तो x square minus under root 5 बटे 3 का whole square आएगा, तो यहाँ से देखो, इसको सरवल करने पर x square minus 5 बटे 3 आपके पास आ जाएगा, तो अभी यहाँ से आपके पास यह आ गया अब आपको यह तो पता लग गया कि x square minus 5 बटे 3 भी दिये गए भहुपद का यह गोड़न खंड होगा और दिये गया भहुपद आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको यह एक भहुपद दिया हुआ है, अर्थार इसका गोड़न खंड आपने निकाल लिए x square minus 5 बटे 3 इसका ताथ पर यह हुआ कि यदि आप x square minus 5 बटे 3 अब आप भाग देंगे तो देखिए, आपके पास आजाएगा यहाँ पर भाज अर्थार जो भहुपद है 3 गोड़न खंड चार प्लस 6 गोड़न खंड खंड तीन minus 2 गोड़न खंड गंड दो minus 10x minus 5 तो अभी आप देखिए, यहाँ पर भाग दीजेगा तो आपके पास आजाएगा x square से जब आप इसमें भाग देंगे तो 3x square का गोड़न करना पड़ेगा तभी तो आपके पास 3 गोड़न खंड चार आएगा फिर देखिए, 3x square का जब आप minus 5 बटे 3 में गोड़न करोगे तो minus का 5x square बचेगा क्योंकि मैं यहाँ पर आपको करके दिखा देता हूँ minus का 5 बटे 3 का गोड़न 3x square से यह दे आप करोगे तो देखिए, यह आपके पास बच जाएगा minus का 5x square के बराबर तो यहाँ से आप minus का 5x square जो बचा है तो आप x square वाले पद के नीचे ही तो x square वाले पद लिखते थे तो आप यहाँ पर लिख दोगे minus का 5x square तो देखिए, अब आप इनको घटाएंगे तो देखिए, यहाँ पर अभी कोई भी चलन नहीं है यह minus का 10x minus 5 आपके पास आ गया अब आप देखो, यह x square है यहाँ 6x ही हाथ 3 अर्थाद भाग जा सकता है तो आपको plus 6x से गोणा करना पड़ेगा तो 6x ही हाथ 3 आ गया अगर आप 6x से minus 5 बटे 3 में गोणा करेंगे तो अभी आप जब घटा होगे तो आप देख रहे हैं यहाँ minus हो जाएगा क्योंकि अभी यह plus था गटाने पर चन परवर्तित हो गया इसी तरीके से देखिए minus है चन परवर्तित हो जाएगा घटाने पर यह plus बन गया यह cancel हो जाएगा और यह भी आपके पास cancel हो गया तो आपके पास बचेगा 3x square minus 5 फिर आप देख रहे हैं कि क्या आप दुबारा भाग दे सकते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर घात दो है यहाँ पर घात भी दो है और साथ आप भाग दे सकते हैं देखेंगे आप plus 3 का गुणा करोगे तो आपके पास आगया plus का 3x square यह देखो 3 का गुणा अगर आप minus 5 बटे 3 से करोगे तो minus का 5 आजाएगा तो अगर आप घटाओगे तो यह चन परवसेज आपने कर दिया तो आप देखेंगे आपके पास दोनों कैंसल हो जाएँगे अर्था सेसफल आपके पास 0 आजाएगा इसका मतलब अब्विस थी बात है सभाविक था कि सेसफल आपके पास 0 ही आना था तो क्योंकि यह तो आपके पास गोडन खंड आया था इनका गोडन फल भी इसका मतलब यह हुआ कि आप सेसफल प्रमे से इसको लिख सकते हैं जो भवपथा वो जाएगा 3 गुणा x e h 4 प्लस 6 गुणा x e h 3 माइनस 2 x स्क्वाइर माइनस 10 x माइनस 5 बराबर आपने भाग दिया x स्क्वाइर माइनस 5 गटे 3 से और आप देखिए जो आपके पास भागफल आया है वो आया है 3 x स्क्वाइर प्लस 6 x प्लस 3 और सेसफल तो 0 आया है तो आप सेसफल प्रमे से इतना लिख सकते थे अब यह प्लस 0 भला ही हमने लिखा आया है लेकिन हम इसको अटा भी सकते हैं क्योंकि 0 को जोडने का कोई औचत्ती नहीं है क्योंकि कोई भी परवर्तन तो होता ही नहीं है इसका मतलब यह हुआ कि इसके जो 4 मूल आएंगे देखिए 2 मूल तो यहां से आएंगे और 2 मूल या 2 सुन्यक आप बोल सकते हैं यहां से आएंगे तो देखिए यहां से तो आपने पता ही है आपको क्योंकि प्रश्न में दिया था वहीं से तो आपने इसको बनाया है तो देखिए x माइनस अंडरूट 5 बटे 3 मैं एक बार ऐसे ही लिख देता हूँ और यह x प्लस अंडरूट 5 बटे 3 आएंगे यह अंडरूट कच्छन आपके पास अंसरर दोनों में है तो इस बात का आप ध्यान रखें अब यहां से 3 x square प्लस 6 x प्लस 3 आपके पास बचाए तो चलिए इसको हम यहां पर ऐसे लिख देते हैं तो जो बाकी के दो सुन्यक आएंगे अर्थार जो दो मूल आएंगे सुन्यक को हम मूल भी बोलते हैं वो आपके पास आजाएंगे 3 x square प्लस 6 x प्लस 3 से तो अभी आप देखो अगर आप चाहो तो 3 को common ले सकते हो तो आपके पास बन जाएगा x square प्लस 2 x प्लस 1 तो यहां से देखो 3 अब अगर आप इसके सुन्यक निकालना चाहोगे तो आपके पास दो तरीके हमने आपको बताए थे एक तरीका था सिजर चारे विदी से और दूसर तरीका था गुड़न खंड से तो देखे गुड़न खंड यह आप करोगे x square plus x plus x plus 1 आ जाएगा तो देखे 3 अब यहां से आप x common ले ले इन में तो आपके पास बचेगा x plus 1 और यहां से आपको कुछ ऐसा common लेना है कि यह ही हेक्टर आना चाहिए तो यहां से आपने 1 common लिया तो x plus 1 आपके पास बच गया तो यहां पर आप देख रहे हैं कि x plus 1 x plus 1 यह दोनों जो गुड़न खंड है वो बहने स्टाप ले लोगे तो आपके पास अगला जो गुड़न खंड बचेगा वो भी x plus 1 ही बच जाएगा इसका मतलब यह हुआ कि जो अन्य सुन्याक हैं आपके पास जो आपको दिये हुए थे उसके अलावा वो आपके पास हो जाएंगे यहां से देखिए minus 1 आ जाएगा और यहां से भी आपके पास देखिए minus 1 आ जाएगा इसका मतलब आपको इस भवपत के चारो सुन्याक पता लग गए दो तो आपके पास दिये हुए थे और अन्य जो दो सुन्यक होंगे वो माइनस एक तथा माइनस एक हो जाएंगे तो अब आप एक बात ये गौर करिए हम एक मेथड से इसको और बताएंगे कि यहाँ पर हमने एक स्क्वाइर माइनस पांच बटे तीन ही आपके पास लिखा रहने दिया है अगर आप चाहें तो आप इसमे को लासापा लेकर एक बटे तीन एक स्क्वाइर गुड़ा तीन माइनस पांच लिख सकते हैं और आप इससे भी भाग दे सकते हैं क्योंकि दोनों बाते सेम ही हैं और अगर आप एक बटे तीन को फिर हटाना चाहें तो हटा भी सकते हैं क्योंकि किसी भी चर्क स्वारी अचरपद का गुड़ा या भाग करने पद उसके सुने को में कोई भी अंतर नहीं आता है तो अभी आप देखिए मैंने x square minus 5 बटे 3 से तो पहले भाग दिया था अब मैं method 2 में 3x square minus 5 से भाग देता हूँ तो आप देखिए आपके पास answer बिलकुल सही आएगा उसको हम करके भी दिखा देते हैं यह आपके पास हो जाएगा 3x4 plus 6x3 minus 2x square minus 10x minus 5 तो अगर आप देखिए भाग देंगे तो यहाँ से आप देख रहे हैं कि यह आपके पास 3x4 और यहाँ 3x square अर्था x square का गुणा करना पड़ेगा तो 3x4 आ गया x square का यह आप minus 5 में गुणा करोगे तो minus 5 x square आएगा तो आप x square के नीचे लिखेंगे तो मैं यहाँ लिख देता हूँ minus 5x square और इसको मैं यहाँ पर हटा देता हूँ तो अभी आप देखिए अगर आप इनको घटाएंगे चिन्द तो परवर्तित हो जाएगा तो यह minus हो गया यह plus हो जाएगा तो यह 6x की हाथ 3 यह आपके पास plus 3x square minus 10x minus 5 आएगा फिर आपने देखा कि आपको plus 2x का गोणा करना बढ़ेगा तो यह आपके पास 6x की हाथ 3 आगया और 2x का गोणा यदि आप minus 5 से करोगे तो minus का 10x आजाएगा तो देखिए यह minus आगया और यह plus तो आपके पास 3x square आगया और यहाँ minus 5 आजाएगा तो देखिए यह cancel हो गया और यह भी cancel हो गया तो आपके पास 6-0 आया इसका मतलब आपको यह समझ में आया कि जो 2 अन्य सुन्यक होंगे वो आपके पास x square plus 2x plus 1 से मिलेंगे और वो हम इसलिए बोल पा रहे हैं क्योंकि यहाँ पर देखिए आपके पास जो भागफल आया है वो x square plus 2x plus 1 ही आया है तो देखिए इसको भी आप दो तरीके से कर सकते हैं आपको हमने बताया ही था आप एक गुडणखंड विदी से कर सकते हैं और एक सीधर चारे विदी से तो पिछले जो मैथड में मैंने गुडणखंड विदी यूज करी एसी को आप मैं सीधर चारे विदी से कर देता हूं तो देखिए आपके पास आजाएगा x बराबर minus b plus minus under root b square minus 4ac बटे 2a आपको यह formula यूज करना है जब आपके पास ax square plus bx plus c इस तरीके का भौपद हो तो आप देख रहे हो कि आप यदि compare करोगे इसमें तो a command तो आपके पास 1 हो गया b command 2 आजाएगा और c command 1 आजाएगा तो इस तरीके से अगर आप इसके सुन्यक निकालना चाहोगे तो आप देख सकते हो कि आपके पास आजाएगा x बराबर minus b अर्था 2 plus minus under root में b square अर्था 2 का square minus 4 गुणा a गुणा c तो देखे a और c command 1 और 1 आपने लगा दिया बटे 2a अर्था 2 गुणा 1 तो आप देखिए कि x बराबर minus 2 plus minus under root में यहाँ पर आप देखिए 2 का square 4 आया minus 4 का एक से और फिर एक से गुणा किया तो 4 ही रहेगा बटे 2 आ गया अब देखो आपको यहाँ से यह सोझ में आ गया कि जो यह 4 minus 4 जो under root में लिखा हुआ यह तो आपके पास 0 आ गया कि क्या यहाँ पर एक ही सुन्यक आएगा क्योंकि यहाँ पर तो आपको एक ही दिखा ही दिर आ है लेकिन आप देखिए आपको हमने पिछले प्रशनावली में बताये भी था कि अगर यहाँ पर आपने देखा कि दो हात का भहवपद आर्था, दो सुन्याक आपके पास आनी चाहिए और लेकन आपने देखा यहां पर आपके पास एक ही सुन्याक आरा है इसका मतलब यह हुगा, कि जो दूसरा सुन्याक होगा वो भी माइनस एक ही आपके पास आ जाएगा इसलिए अन्य जो सुन्याग आपके पास आएंगे दिये गए भवपत के वो आपके पास माइनस एक तथा माइनस एक ही हो जाएंगे अब हम प्रशन संगया 4 हल कर लेते हैं इस प्रशन में आपको बोला गया है कि यदि x की हाथ 3-3x2 प्लस x प्लस 2 को एक भवपत gx से अगर आप भाग दें तो भागफल तथा सेस्फल क्रमसा x-2 तथा –2x प्लस 4 आता है तो gx का मान आपको ग्याद करना है तो अभी आप देखो अगर आप नमबर्स में बात करते थे यहाँ पर तो भला ही भवपत दिये हुए तो नमबर्स में पहले हम समझते हैं नमबर्स में आपने सीखा था कि आपके पास जो भाज्य आता है वो होता है भाजक गुणा भागफल प्लस फेस्फल के बराबर देखिए यह आपने पढ़ा था तो अभी आप चाहें नमबर्स की बात हो अर्थात अंकों की बात कर रहे हो चाहें यह भवपत एक्स या जिसमें भी आपके पास भववपत हैं उसकी आप बात कर रहे हो आपको यही फॉर्मुला यूज करना है तो भाज्य तो देखिए यह दाएगा क्योंकि आपको इस में भाग देना है भाज यह वो होता है जिस में भाग दिया जाता है तो देखिए यह आपके पास आगया एक्स की खाट तीन माइनस तीन एक्स स्क्वाएर प्लस एक्स प्लस दो भाजक भाजक वो होता है जिस से भाग दिया जाता है तो द तो आप यहां से देखिए माइनस 2x प्लस 4 को पच्छांतर करेंगे 22 की तरफ तो आपके पास आजाएगा x की घाथ 3 माइनस 3x स्क्वाईर प्लस x प्लस 2 अब देखिए माइनस 2x है तो यह प्लस का 2x आ गया और देखिए यह प्लस का 4 है तो यह यहां पर माइनस का 4 आ गया तो आपके पच्छांतर करने में चिन परवर्तित आपके पास हो जाते हैं और यह आपके पास आ जाएगा gx गुणा x माइनस 2 तो अगर आप देखो बाएं पक्च को अगर आप थोड़ा सरल करोगे तो x की खाथ 3 माइनस 3x स्क्वार अब देखी यहां पर प्लस x है और यहां पर प्लस का 2x है तो यह मिलकर प्लस का 3x बन गया और देखी यहां 2 है और यहां माइनस 4 है तो यह मिलकर आपके पास माइनस का 2 हो जाएगा तो यहां से आपने यह तो कर दिया हल अब आप देखिए कि आपको ये बराबर अगर आप लिखोगे आगे तो यही लिखोगे gx गुणा x-2 इसका मतलब ये हुआ gx आपके पास हो जाएगा x की गाथ 3-3x² प्लस 3x-2 बटे x-2 इसको अगर आप थोड़ा समझेंगे तो ये बेसिकली आपके पास लिखा हुआ है कि ये जो भौपद है आपको इस भौपद में x-2 से भाग देना है क्योंकि ये आपके पास उपर अंसमे लिखा हुआ अर्थाद ये भाज्य हो जाएगा और ये आपके पास भाजक हो जाएगा तो चलिए अब हम भाग करते हैं तो देखें आपके पास x-2 भाजक बन चुका है और भाज्य आपके पास बन चुका है x की खाद 3 माइनस 3x स्क्वाइर प्लस 3x माइनस 2 फिर आप अगर भाग दोगे तो आपको पता रगेगा कि x स्क्वाइर से गोणा करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ x क्यूब है x स्क्वाइर से यह गोणा करेंगे क्योंकि माइनस और प्लस चिन का अंतर है और यह आपके पास माइनस का x स्क्वाइर प्लस का 3x माइनस का 2 आपके पास आ गया फिर आप देखिए कि आप माइनस x से गोणा करोगे तो यह आ जाएगा माइनस का x स्क्वाइर फिर देखिए आपके पास माइनस का 2 से माइनस के x में गुणा करोगे तो प्लस का 2x आ गया तो अगर आप घटा होगे तो देखो यह प्लस आ गया और यह आपके पास माइनस आ जाएगा क्योंकि घटाने पर चिन परवर्तित हो जाते हैं तो आपने देखा ये भी आपके पास cancel हो जाएगा और आपके पास यहाँ से बच जाएगा 5x minus 2 के sorry यहाँ पर 3x है और यहाँ minus का 2x है तो 5x ना होकर आपके पास केवल x बचेगा minus 2 के बरावर फिर आप देखिए कि यहाँ पर आगर आप plus 1 कर दें साथ 1 का गुणा करोगे तो आपके पास x minus 2 आजाएगा देखिए minus और यह plus तो यह भी आपके पास cancel हो जाएगी तो आपके पास 0 आगया तो इसका मतलब आपने देखा कि gx जो होगा यही तो आपके पास आजाएगा जो आपके पास भागफल आया इसलिए यहां से gx कमान आपके पास आजाएगा x square minus x plus 1 और आपको प्रश्ण में gx निकालने को भी बोला गया था अते यही आपका आंसर हो जाएगा तो अब हम प्रश्णावली 2.3 का सबसे अंतिम प्रश्ण अर्थात प्रश्ण संक्या 5 हल करते हैं यहां पर आपको बोला गया है कि भावपदों px, gx, qx तथा rx के ऐसे उधारण दीजिए जो विभाजन एल्गोरेक्न को संतुष्ट करते हो तथा और यहां पर आपको पास 3 case दिये हुए हैं अल्था 3 इस्सेतिया दिये हुए है तो सबसे पहले तो आप यह समय लीजिए आपके पास जो px दिया हुआ है जो gx दिया हुआ है qx दिया हुआ है और rx दिया हुआ है वो क्या-क्या है क्योंकि यहां पर कुछ भी बताया है तो नहीं गया है तो देखिए अगर आप जनरल नोटेशन के साब से समझेंगे तो px आपके पास भाज्य हो जाएगा gx आपके पास भाजक है qx आपके पास भागफल है और rx आपके पास फेस्फल है देखिए qx इसका नाम इसलिए पढ़ा है क्योंकि q से कोशेंट होता है जिसको हम अंगरेजी में कोशेंट ऐसे लिख दिया हिंदी में जिसको हम भागफल बोलते हैं और rx के लिए बोलते हैं इसको क्योंकि अंगरेजी में सेस्फल को remainder बोलते हैं इसलिए यहां से आपको सेसफल और भागफल तो समझ में आ गया, आपको इसको थोड़ा ध्यान रखना है, तो देखें आपने एक फॉर्मुला पढ़ा था, कि जो भाज्य होता है, अर्थात PX बराबर, भाज्यक गुणा भागफल होता है, अर्थात GX गुणा QX आएगा, प्लस सेसफल आता है, तो सेसफल आपने RX रिख दिया, अब आप यहां से सबसे पहले तो यह समझ लें, कि जो आपको यह प्रशन दिया गया है, इस प्रशन में आपको बोला गया है, कि ऐसे उधारण आपको देने हैं, जो विभाजन अगोरिशन को संतुष्ट करते हों, तो आपके पास जरूरी नहीं है, जो आपने हल किया हो, वही आपकी उत्तर पुस्तिका में लिखा हो, ऐसे आपके पास अंगिनत उधारण ऐसे हो सकते हैं, जो इन संभावनाओं को संतुष्ट करते हों, तो आप बिल्कुल भी निश्चिनत रहें, कि आपका सवाल गलत हो सकते हैं, तो देखे, सबसे पहला हम भाग पर बढ़ते हैं, सबसे पहले भाग में आपको दिया हुआ हैं, घात PX बराबर, घात QX के बराबर, तो अभी आप यहाँ से देखो, कि घात PX का मतलब यह है, जो PX वाला भूपद उसकी घात, और जो QX वाला भूपद उसकी बराबर होनी चाहिए, तो देखे, यहाँ पर बराबर का चनल लगाए, तो यहाँ पर यह समझ में आगए, कि जो PX वाला भूपद है, और QX वाले भूपद की घात बराबर होगी, तो अभी आप यहाँ से देखो, कि PX अर्थात इसकी घात, और QX वाले भूपद इसकी बराबर है, इसका ताथ परे तो आपके पास यह हुआ, कि जो GX वाला भूपद है, इसकी घात आपके पास 0 आनी चाहिए, क्योंकि मान लीजेगा, मैं आपको समझाने के तोर पर एक उधाराण के तोर पर बताता हूँ, कि PX वाले भूपद की घात 5 है, तो मान लीजेगा आपने X घात 5 प्लस सम्झिंग करके PX लिखाए, बराबर, आपको QX वाले भूपद की घात बराबर दी गई थी, तो चलिए QX वाले भूपद की घात लिए, आपने 4X घात 5 प्लस सम्झिंग करके ऐसे लिख दिया, अब यहाँ GX बचा है, और यहाँ आपके पास RX बचा फिर आप देखिए, कि यहाँ से, अगर आप गुणा करेंगे, GX की आप घात कुछ भी मान लेंगे भूपद की, तो गुणा करने पर तो घाते जुड़ती है, अगर आपने GX के भूपद की घात 1 मानी, तो यह वाले पूरे भूपद की घात 6 हो जाएगी, क्योंकि 1 और 5 जुड़के 6 हो जाएगा, अर्थात, चुंकि यह 5 है और आपको बोला गया, यह भी 5 ही रहना चाहिए, इसका मतलब आपको सौझ में आया, कि GX वाले भूपद की घात 0 आनी चाहिए, इसका मतलब GX एक अचर होना चाहिए, तो यहाँ से आपको यह सौझ में आ गया, कि GX वाला जो भूपद होगा, वो एक अचर होगा, तो अब देखिए, अब आप ऐसे बहुत सारे उधारण लिख सकते हैं, तो जैसे देखिए, PX, आप कोई भी भूपद मान सकते हैं, आप मान सकते हैं, 5 घात वाला भूपद आप हो सकता है, 2 घात वाला भूपद मान लें, आप 10 घात वाला भूपद भी मान सकते हैं, लेकिन मैं आपको धारण के तोर पर एक सरल सा तरीका बता देता हूँ, कि आपको थोड़ा कम मेहनत भी लगे, तो आप सबसे कम घात का मतलब, एक, दो, ऐसी तीन घातों वाला एक भूपद कोई सा भी मान सकते हैं, जैसे मान ल नहीं हाँ पर आपके सामने, QX तो अभी हम नहीं मान सकते हैं, क्योंकि वो तो RX पेटिपेंट करेगा, तो देखिए, हमने GX, हमको GX यहां से पता लग गया है, कि GX एक अचर है, तो GX चूँके एक अचर है, तो यह आपके पास आपने कुछ तीन, या आप मान सकते हैं इसको एक मान सकते हैं, आप चाहें तो एक मान सकते हैं, तो देखिए, आपने इसको एक लिख दिया, अब यहां से आप देखो, कि अगर आप GX से PX में भाग देंगे, तो देखिए, GX से PX में भाग देंगे, तो आप कुछ ऐसे लिखेंगे, चलिए, अब इसको हम तो देखिए अगर आप यहाँ पर इसको 3x square प्लस 4x प्लस 8 कर लिजेगा क्योंकि थोड़ा आपके पास सरल हो जाएगा तो आप यहाँ से 3 और यहाँ पर भी 3 आप कर लिजेगा तो देखिए आपके पास यहाँ से आ जाएगा x square का गोणा करोगे तो 3x square आ गया तो यह हो गया आपके पास 4x प्लस 8 बचा है तो अभी आप यह देखो कि प्लस अब आप 4x हैं यहाँ तीन है आपके पास तो आपको यह देखना है कि किसका गोणा आप कर रहें तो 4x आपके पास बनेगा तो आपको समझ में आएगा कि 4x बटे 3 का गोणा आप कर दोगे तो 4x आपके पास बन गया प्लस यहाँ से आपके पास 4x ही बचेगा क्योंकि एक ही पद है तो अभी आप देखो यह तो आपके पास cancel हो गया और यह आपके पास 8 बचा तो अभी आप एक का गोणा कर दोगे sorry 2 का गोणा हो जाएगा क्योंकि 8 में तो 3 से बच देंगे तो 2 बर चला जाएगा तो यह 6 आ गया और यह 2 बचा तो अभी आप देखो कि जो आपके पास qx आया है अर्थाद भागफल है वो आप देख सकते हो जो आपके पास सेसफल बचेगा वो आप देख सकते हो आपके पास 2 आया है तो इस तरीके साब का पहला भाग हल हो गया चलिए अब हम दूसरे भाग पर बढ़ते हैं देखिए दूसरे भाग में आपको दिया हुआ था कि घात qx बरावर घात rx तो अभी आप यह देखो कि घात qx और घात rx आपको बरावर दिया हुआ है अर्थात इसका मतलब यह हुआ कि जो आप px बरावर qx गुणा gx प्लस rx लिखते हैं उसमें आपके पास जो भागफल है और जो आपके पास सेसफल है उसकी घात आपको बरावर दिया हुई है तो देखें उधारन के तोर पर आपको फिर यह समझ में आएगा कि sorry qx तो आपके पास यह है यह तो आपके पास भाजक है gx तो यहां से इन दोन की घात आपके पास बरावर दिया है तो ये समझ में आया कि आपको अगर इनकी घात बराबर है तो PX आपके पास GX के बराबर होना चाहिए अर्थात PX की घात और GX की घात बराबर होनी चाहिए तो चलिए उधारन के तौर पर हम मान लेते हैं PX की घात आपने मान ली 2X स्क्वाइर माइनस 4X प्लस 3 आप मान सकते हैं 5 घात का भी 10 घात का 7 घात का कितने भी घात का मान सकते हैं लेकिन आप एक उधारन के तौर पर आपको एक सरल करके आप बता रहे हैं और GX आपने मान लिया X स्क्वाइर माइनस 2X प्लस 2 के बराबर तो अभी आप यह देखो के PX की घात तो GX की घात आपने बराबर कर दी तो आपके पास देखना QX और RX की घात सेम ही आएगी चलिए करके देख लेते हैं तो इसका मतलब साथ GX से आपको PX में भाग देना है तो देखिए अब हम भाग देते हैं तो आपके पास आजाएगा X square माइनस 2X प्लस 2 से आपको PX अर्थात 2X square माइनस 4X प्लस 3 में भाग देना है तो देखिए 2 आपके पास आगया 2X square माइनस 4X प्लस 4 अब आप देख सकते हैं ये तो cancel हो जाएगा ये plus हो गया ये भी cancel हो गया और ये minus हो गया तो यह आपके पास minus का 1 बच गया तो आप देख रहे हो कि यहाँ पर यह है आपके पास Qx और यह minus 1 है यह है आपके पास Rx अर्थास faceful और यह है आपके पास भागफल मैं लिख भी देता हूँ यहाँ पर और यहाँ आपके पास faceful आ गया अब आप देख भी सकते हैं कि जो भागफल और सेसफल की घात आ रही है देखिए घात यहाँ पर इस भवपत की 0 है क्योंकि X का कोई पदी नहीं आ रहा है तो आप यहाँ पर घात 0 बोलेंगे इसी तरीके साथ देख रहे हैं तीसरे भाग में आपको बोला गया है कि घात Rx बराबर आपके पास 0 होनी चाहिए देखिए तीसरे भाग में लिखते हैं घात Rx बराबर 0 इसका मतलब यह बोला गया है कि जो Rx वाला भवपत है उसकी घात 0 आनी चाहिए तो देखो आपने तो सीखा था कि Px बराबर Qx गुणा Gx प्लस Rx तो अगर आप देखो कि इसकी घात तो आपके पास जो रिमेंडर अर्था जो सेस फल है उसकी घात 0 है उस वाले भवपत की घात 0 अर्था इसकी घात 0 आनी चाहिए इसका मतलब यह हुआ जो Px की घात है वही Qx और Rx Gx की घात की गुणा सल के बराबर आनी चाहिए तो देखिए एक उधारण आपके पास उनने पिछले प्रशन में देही दिया था देखिए यहाँ पर भी देखिए Rx की घात तो 0 ही आ रही है तो आप चाहें तो यही उधारण लिख सकते हैं लेकिन मैं यहाँ पर आपको और समझाने के लिए एक दूसरा उधारण ले लेता हूँ तो देखिए यहाँ से आप यदि Px को 4x स्क्वाइर माइनस 8x प्लस 9 बोल दें और Gx को यदि आप 2x स्क्वाइर माइनस 3x प्लस यहाँ पर मैं 4x लिख देता हूँ प्लस मान लिजेगा आपने 2 बोल दिया तो अभी आप यह देखो कि अगर आप Gx से Px में भाग देंगे तो आप कुछ ऐसे लिखेंगे तो अब हम भाग देके देखते हैं तो 2x स्क्वाइर माइनस 4x प्लस 2 से आप 4x स्क्वाइर माइनस 8x प्लस 9 में भाग देंगे तो देखिए आपके पास आ जाएगा यहाँ 2 तो यहाँ 4x स्क्वाइर माइनस 8x प्लस 4 आ गया तो अभी आप देखो ये minus कट गया, ये plus तो ये भी आपके पास cancel हो जाएगा और ये minus हो गया तो 9 में से यह देखे आप 4 घटाओगे तो 5 आजाएगा, तो आपने देखा कि ये आपके पास QX है, तो QX के बारे में तो तीसरे वाले उसमें कुछ बोला ही नहीं था ये आपके पास 5 है अर्थाद, इसका मतलब ये हुआ यही तो आपके पास RX हो जाएगा तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया है कि RX की घाट आपके पास 0 आ जाएगी तो देखिए, एक तो आपने उधारा न ये सीख लिया मैं एक दूसरा उधारा आपको बता देता हूँ कि आप ध्यान लखें जब भी आपके पास एक्जामपल 2 करके मैं आपको समझा देता हूँ जब भी आपको बोला जाए कि RX की घाट 0 है या 5 है या 3 है कुछ भी आपको बोले तो यहाँ पर आपको बोला गया है कि RX की घाट 0 है अर्थात RX एक अचार होना चाहिए अर्थात 2, 3, 5 ऐसे टाइप का कुछ भी होना चाहिए तो यहाँ से ये समझा है तो रंद कि जो आपके पास GX आएगा उसकी घाट आपके पास इसकी घाट से एक बड़ी तो कम से कम होनी ही चाहिए अब चुक्कि यहाँ पर घाट 0 है अर्थात आप बोल सकते हो कि जो GX वाले भौपत की घाट आएगी वो या तो 0 आएगी या, सौरी, 0 नहीं हाँ, 0 भी बोल सकते हैं या, आप एक बोल सकते हो या, दो बोल सकते हो, या 3, मतलब आपको यह समझ में आ गया है कि इसकी घाट उससे बड़ी ही आनी चाहिए तो आप देखिए, अगर गलती नहीं करना चाहते है तो 0 को आप हटा दें एक या, दो, या, तीन, या, ऐसे करके कोई सीवी बड़ी घाट लख सकते है 0 वाली घाट भी संबभ हो सकती है लेकिन उसमें कहीं-कहीं जगे आपको थोड़ा सोचना पड़ेगा तो देखिए, मैं एक उधान के तोर पर यहाँ पर आपको इस वाले भाग से बताता हूं कि अगर आप GX को, देखिए, घाट 0 है तो आप GX को X प्लस 2 माल लिजेगा और PX को आप X प्लस 8 माल लिजेगा तो अभी देखिए, बहुत आसान बन गया यह समझना अपने लिए, तो अगर आप X प्लस 2 से X प्लस 8 में भाग देंगे, तो आप देख सकते हो यह एक बार जाएगा, तो X प्लस 2 आजाएगा और यह आपके पास 6 आजाएगा, तो आप देख रहे हो, यही आपके पास सेस्फल आजाएगा, क्योंकि आप तो आप भाग दे ही नहीं सकते तो इसका मतलब यहीं आपके पास झाल झाल